Hi guys, very good afternoon to all. A very very good afternoon. एक बार फिर से आप सबका स्वागत है wifistudy चैनल पे, which is a part of Unacademy. A very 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 good afternoon to all. चलिए तो करते हैं क्लास की शुरुआत। एंड, uh, आज है डे वन, तो जरा देखते हैं कि आज से हमारी जो सीरीज स्टार्ट हो रही है वो क्या है। Very very good afternoon to all. चलिए, हाँ जी, गुड आफ्टरनून। चलो सौम्या को देखो, मतलब गुड आफ्टरनून के साथ में आगे जो ये लोग इमोजीज इस्तेमाल करते हैं वो इमोजीज आपके एक्सप्रेशंस होते हैं कि अगर किसी को जुकाम है तो आज छू, किसी को बुखार है तो वो थर्मामीटर वाला फेस। मतलब आजकल इमोजीज का इतना ट्रेंड हो गया है, है ना, कि रिलायंस ट्रेंड भी पीछे हो गया है। खैर चलिए, तो सबसे पहली चीज, आज से हमारी जो सीरीज स्टार्ट होने जा रही है उसमें हमें पढ़ना क्या है, जरा उस पॉइंट पे आते हैं। देखिए, आज से हम लोग लूसेंट के जो gk का सेक्शन है उसको कवर करना शुरू करेंगे। फर्स्ट, आपकी जो पूरी सीरीज चलेगी इसमें हर दिन आपको एक नया नया टॉपिक देखने को मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल, आज का जो टॉपिक है वो है एयरपोर्ट्स। फाइन, एयरपोर्ट्स में आप सभी लोग जानते हैं कि लूसेंट के अंदर काफी सारे एयरपोर्ट्स के नाम और उनकी कंट्रीज या फिर बहुत सारे एयरपोर्ट्स और उनके स्टेट को मेंशन किया गया है, राइट। हम यहाँ पे किस तरीके से उसको पढ़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल, आज ही मैंने जैसे कि आपको पढ़ाया कि गोवा के अंदर एक नया नया एयरपोर्ट स्टार्ट हो रहा है। फाइन, तो this is the part of news. ये क्या है, न्यूज का पार्ट है, बट ये क्या है, सुर्खियों में है। ओके, तो यहाँ पे पहले हम लोग पढ़ेंगे उन एयरपोर्ट्स के नाम को जो कहीं ना कहीं किसी ना किसी वजह से सुर्खियों में है, उसके बाद में क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। Got it? Okay. Hare Krishna, Pushpendra, Arvind, Ruhi, Balwinder, Aarti, Avtar, Mausami, Shikha, AK, got it? Pratibha, Sonali, Pallavi, Bengali Babu, okay, तैयार? चलिए तो शुरुआत करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों का यहाँ पर कंपीट प्रोग्राम जो कि अनअकैडमी पे चल रहा है, जहाँ आप अपने फ्रेंड्स के साथ में कम्पीट कर सकते हो। इस क्लास के बाद में तीन बजे आपका जो क्लास है वो है थीसिसल का प्रीवियस ईयर पेपर, ये आपका यहीं यूट्यूब पे होगा। इसके बाद शाम को चार बजे आज से पॉलिटी का चैप्टर वाइज रिवीजन स्टार्ट हो रहा है, तो आज आपका डे वन होगा। जियो की इंडियन जियो मैंने आपको पढ़ा दी है। चलिए तो शुरुआत करते हैं, सबसे पहला जो पॉइंट है उस पे आते हैं। सब तैयार ना? ओके, चलिए, तो सबसे पहला एयरपोर्ट जो आपके लिए सुर्खियों में देखने को मिला वो था दिल्ली का एयरपोर्ट, यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर इंदिरा गांधी एयरपोर्ट। कौन सा है? इंदिरा गांधी एयरपोर्ट। ये जो एयरपोर्ट है ये आपको दिल्ली के अंदर मिलेगा और ये बना है वर्ल्ड का टेंथ नंबर का सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट। क्या बना है ये? ये बना है नंबर वन, या फिर आप कह सकते हैं इंडिया की तरफ से नंबर वन और वर्ल्ड के अंदर टेंथ नंबर पे सबसे ज्यादा बिजिएस्ट एयरपोर्ट। सेकेंड पॉइंट अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो एयरपोर्ट आप देख रहे हैं यहाँ पे एक टर्मिनल पे फाइव जी टेक्नोलॉजी की भी शुरुआत कर दी गई है। तीसरा पॉइंट जो यहाँ से आपको याद करना है वो है आने वाले टाइम में, आने वाले टाइम में हाइड्रोजन पावर के ऊपर ये काम करने वाला है। तो ये तीन पॉइंट्स हैं जो आपको यहाँ से याद रखने हैं, किससे? दिल्ली एयरपोर्ट से। चलिए दूसरे पे आते हैं। दूसरा है अरुणाचल प्रदेश। दूसरा है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के अंदर दोनों ही पोलो एयरपोर्ट। इसका मतलब क्या है? चंदा मामा और सूरज चाचू, ये क्या है? इसका मतलब है ये अभी हाल ही में इनोग्रेट किया गया है और ये ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट है। क्या है ये? ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट है। कहाँ पे लॉन्च हुआ? अरुणाचल प्रदेश के अंदर इसको लॉन्च किया गया। तीसरा पॉइंट देखिएगा, अगर आपसे कहा जाए कि नॉर्थ ईस्ट के अंदर टोटल नंबर ऑफ एयरपोर्ट्स कितने हो गए, तो टोटल आपको यहाँ पर सोलह एयरपोर्ट देखने को मिलेंगे। कहाँ पर? नॉर्थ ईस्ट के अंदर, ठीक है। और यहाँ पे ये वाला जो एयरपोर्ट है ये काफी ज्यादा बड़ा एयरपोर्ट है, इसलिए ये ज्यादा सुर्खियों में, that is the reason कि ये लार्जेस्ट में काउंट होता है। अगला, airport council international, airport council international ये काम करता है इंटरनेशनल सिविल एविएशन के साथ में मिलके। इंटरनेशनल सिविल एविएशन ये क्या है? एक ऑर्गेनाइजेशन है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मॉन्ट्रियल के अंदर है। मॉन्ट्रियल कहाँ है? कनाडा के अंदर है। और इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे जो है ये कब होता है? ये होता है सेवेंथ ऑफ दिसंबर को। कब होता है? सेवेंथ ऑफ दिसंबर को। तो यहाँ पे पॉइंट क्या है, एयरपोर्ट काउंसिल ऑफ इंटरनेशनल का जो डेटा आया उसमें टेन बिजी एयरपोर्ट का नाम आया, जिसमें नंबर वन पे कौन सा है? एटलांटा। नंबर वन पे कौन सा है? एटलांटा नंबर वन पे है, इसको याद रखिएगा। फाइन, चलो नेक्स्ट पे आओ। अभी हाल में, अभी हाल में सिविल एविएशन मिनिस्टर ये आपके सामने है, कौन है? ज्योतिराव सिंधिया। कौन है? ज्योतिराव सिंधिया। इन्होंने अनाउंस किया है कि भारत सरकार जो है वो यहाँ पे टारगेट कर रही है कि आने वाले समय में दो हज़ार पच्चीस तक, आने वाले समय में, ये जो पूछ रहे हैं ना कि ये ग्रीन एयरपोर्ट क्या होता है, कभी सुबह सात बजे नींद खराब करके आओ तो बताएंगे फिर।
ठीक है, चलिए 2025 तक कितने 220 नए एयरपोर्ट्स को बनाया जाएगा। क्यों? उड़े देश का आम नागरिक, यानी कि उड़ान योजना के अंदर। किसके अंदर? उड़ान योजना के अंदर इसको बनाया जाएगा। कह रहा है सो जाओ फेस्टिवल मनाओ तुम, देख लो जरा। अगला, डिजी यात्रा, ये अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है ना। डिजी यात्रा कहाँ कहाँ पे? दिल्ली, वाराणसी, बेंगलुरु। ये क्या करेगा? आपका फेशियल एक्सप्रेशन, चांद सी महबूबा, याद आया कुछ? आपका फेशियल एक्सप्रेशन जो है वो आपका सारा काम करेगा जब तक आपकी बोर्डिंग नहीं हो जाती, यानी कि completely digitalise, completely digitalise. Okay, अगला, महाराष्ट्र के अंदर Mumbai international airport, Mumbai international airport ये विंड पावर के ऊपर और सोलर पावर के ऊपर पूरी तरीके से शिफ्ट हो चुका है, यानी कि ये रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर काम कर रहा है। फाइन, चलिए तो सवालों की तरफ चले। ऑल गुड टू गो, चलें फिर सवालों की तरफ। ओके, चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने आता हुआ, देवी अहिल्याबाई होलकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहां पर लोकेटेड है? महा आसान सवाल। पीडीएफ आपको मिलेगी टेलीग्राम पे, कृति करंट अफेयर्स ऑफिशियल। वो बात अलग है कि पीडीएफ शेयर करना हम भूल जाते हैं। MP is the right answer. ये होलकर डायनेस्टी जो है ये आपको कहाँ पे मिलती है? ये आपको एमपी के अंदर मिलेगी। और अहिल्याबाई होलकर ये वही पर्सनालिटी हैं जिनका एक ड्रीम था कि क्या बने, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर को बनाया जाए, तो ये वही पर्सनालिटी है। Okay, next, Shri Guru Ramdas ji international airport कहां पर आपको मिलेगा? मेरा एमपी आ गया, ये तो वही वाली बात हो गई, करण अर्जुन आएंगे हैं, बताओ। पंजाब, पंजाब, ओके, पंजाब की जब बात आएगी तो चंडीगढ़ का भी नाम आएगा, और चंडीगढ़ का जो एयरपोर्ट है उसका नाम अभी हाल ही में चेंज हुआ है और वो नाम रखा गया है आजाद भगत सिंह जी के नाम के ऊपर। ओके, इनके नाम के ऊपर नाम चेंज किया गया। इसका देखो दो दो बार पंजाब लिखा है, गजब ही कर देती है कभी ये लड़की। खैर पंजाब। अगला, इनमें से कौन सी ऐसी जगह है जहां पे गोपीनाथ बरदोलाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लोकेटेड है?
अरे भैया उसने दो बार ऑप्शन बना दिए होंगे, हो सकता है कि वो भी विराट कोहली वाली न्यूज पढ़ रही हो, मे बी कि वो भी विराट कोहली की फैन हो, या हो सकता है वो नई नई फैन बनी हो ईशान किशन की, तो हो जाता है कई बार, है ना। इसका आंसर क्या होगा? आसाम, क्योंकि ये कौन हो जाएँगे, सॉरी ये कौन हो जाएँगे? फाउंडर ऑफ आसाम, गोपीनाथ बरदोलाई। इसी तरीके से अगर आपसे कैंपागौड़ा पूछा जाएगा तो Kempegowda founder of Bengaluru, founder of Bengaluru, और इनका जो स्टैचू लगाया गया उसका नाम क्या है? Statue of prosperity, height this much. Okay, next, Biju Patnaik international airport. <laughs> तुम्हारा यूपी भी आएगा। Okay, founder of correct. Hare Krishna कह रहा है कि मैम आज ये क्वेश्चन जो है वो हमें आसान क्यों लग रहे हैं? क्योंकि बेटा ये है ना चार चार बार तो पढ़ा के रखा हुआ है, तो आसान तुमको नहीं तो क्या हमको लगेंगे, हैं? ओके, बस द थिंग इज कि यहाँ पे आपको करंट को जोड़ना है ताकि आपको ये बात समझ में आए कि हमें किस तरीके से पढ़ना है, क्योंकि लूसेंट के अंदर कंटेंट बहुत सारा है, बट उसे जब आप इस फॉर्म में पढ़ोगे ना तो आप उसे लिंक कर पाओगे, वो लिंकअप जरूरी है आपके लिए। ओके, इसका आंसर क्या होगा? ओडिशा इसका करेक्ट आंसर बनेगा। जब भी ये नाम आएगा तो आपके दिमाग में तुरंत ओडिशा ही आना चाहिए, ऑब्वियस सी बात है, ओडिशा। अच्छा, मणिपुर लिखा हुआ है। अभी सवाल पूछा गया था शंघाई फेस्टिवल कहाँ पे मनाया जाता है, तो इसका आंसर क्या होगा? मणिपुर के अंदर इसको मनाया जाता है। चलिए, Veer Savarkar international airport correct है, नवीन पटनायक जी के फादर, करेक्ट। सात बजे की क्लास की पीडीएफ बेटा ऑलरेडी शेयर कर चुके हैं, चेक करो। <laughs> अच्छा, सात बजे के क्लास का इफेक्ट है उसके ऊपर। हम्म, इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? अंडमान एंड निकोबार। अंडमान निकोबार का नाम आएगा तो यहाँ पे काफी सारे आपको आइलैंड्स देखने को मिलते हैं जिनके नाम भी चेंज हुए हैं, जैसे कि नील आइलैंड है, हैवलॉक आइलैंड है, इनके नाम जो हैं वो चेंज हुए हैं, और साथ में रॉस आइलैंड है। ओके ओके, नेक्स्ट पे आओ, Kempegowda international airport, Kempegowda international airport. ध्यान देना आज से ही आपका प्रीवियस ईयर पेपर जो है सीएचएसएल का दोपहर में तीन बजे स्टार्ट हो रहा है। ओके, यही यूट्यूब पे। अभी आपको मैंने बताया ये कहाँ मिलेगा, कर्नाटका के अंदर आपको मिलेगा बेंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और जब भी कहा जाएगा कि मैक्सिमम इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ है तो भैया वो यूपी ही होगा, ये ध्यान रखना। टोटल पांच आपको मिलेंगे कहाँ, यूपी के अंदर। अगला, Rajiv Gandhi international airport, Rajiv Gandhi international airport, पूजा, करेक्ट, बिल्कुल सही बात है, करेक्ट। हाँ, वीर सावरकर जी का जो नाम है वो जुड़ा हुआ है सोशल रिफॉर्म्स के साथ में, सोशल रिफॉर्म्स के साथ में। <laughs> एक बच्चा कह रहा है कि मैम ये क्लास जो है, क्या ये क्लास सीएचएसएल के लिए? भाई साहब हम तो इसी बात से परेशान हैं कि आज तक बच्चों को अपना सिलेबस ही नहीं पता है। हम तो इसी बात से परेशान हैं, उन्हें यही नहीं पता है कि उनके पेपर में gk आएगा। वो इस बात से बिल्कुल ही बेखबर है, गाना गाते फिर रहे हैं, हैं? मैं बेखबर, मैं बेखबर, गजब ही बच्चे हैं भाई। चले तेलंगाना के अंदर, और यहीं जब तेलंगाना आया है तो यहाँ पे हैदराबाद भी आएगा, और हैदराबाद के अंदर आपको क्या मिलेगा? बेगम बेट एयरपोर्ट आपको मिलेगा, जहां पे क्या हुआ, विंग इंडिया का आयोजन किया गया। अगर आपसे पूछा जाए aero India show, aero India show, तो ये 2023 फरवरी में होगा, कहाँ? बेंगलुरु के अंदर। नेक्स्ट पे आइएगा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट। हम्म बच्चा तीन बजे का जो क्लास है ना वो आपके जीएस का ही प्रीवियस ईयर पेपर है। ओके, सीएचएसएल लिखा हो, सीजीएल लिखा हो, जीडी लिखा हो, स्टेट पीएससी लिखा हो, एनडीए लिखा हो, सीडीएस लिखा हो, व्हाटएवर, जीएस gk करंट नहीं बदलेगी। कल से हम ना यहाँ ऊपर लिखवा के लाएंगे, कल से यहाँ ऊपर लिखवा के लाएंगे आप। चलिए, इसका करेक्ट आंसर क्या है? West Bengal is the correct answer. यहीं पे आप देखेंगे तो आपको जॉय ब्रिज भी मिलेगा, और जॉय सिटी ऑफ इंडिया कौन सी है? कोलकाता। कौन सी है? कोलकाता। ओके, अगला Tulihan international airport, Tulihan international airport. अभी क्लास के बाद में आपको वेस्ट बंगाल का टीटी का कल पेपर हुआ था वो शेयर कर देंगे, मैं इसको शेयर करना भूल गई। हम्म, बताएं। अच्छा, तुम्हारे पड़ोसी तुमसे पूछ रहा है, अरे लेट हर और हिम भी कहाँ मिलेगा? इम्फाल। अच्छा, कुछ भोपाल बता रहे हैं और कुछ इम्फाल भी बता रहे हैं। ओके, इसका करेक्ट आंसर बनेगा इम्फाल। कहाँ मिलेगा? इम्फाल। भोपाल तो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे जो मेट्रो है उसका नाम अभी चेंज हुआ था राजा भोज के नाम पर। सेकेंड पॉइंट, यहाँ पे ये जो रेलवे स्टेशन है इसको eat right, eat right railway station का दर्जा दिया गया है। कौन सा? Eat right railway station. अगला, हाँ कहाँ गया हरे कृष्णा? चलो इस सवाल का जवाब सिर्फ और सिर्फ हरे कृष्णा बताएगा। बताओ, 1932 में भारत सरकार के द्वारा एक एयरलाइंस की शुरुआत की गई और ये एयरलाइंस जो है वो भारत सरकार ने टेक ओवर की 1948 में। सवाल में कहा जा रहा है कि उस पर्टिकुलर एयरलाइंस का ओरिजिनल नेम क्या है।
टाटा। सौरभ, अरविंद, आनंद, मौसमी, हाँ जी, टाटा, ठा छा छा छा, पक्का? चलो ठीक है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, तालियां तालियां। गिरीश ने सिर्फ एयर इंडिया बताया है और सबने मैक्सिमम बच्चों ने टाटा ही बताया है। आपने एक बात को ध्यान ही नहीं दिया, क्या लिखा है यहाँ पे? सवाल अगर यहाँ तक होता तो टाटा होता, पक्का टाटा होता, लेकिन यहाँ पे आप जरा ध्यान दीजिएगा कि आगे की लाइन भी लिखी हुई है। कभी भी सवाल को आधा मत पढ़ना, वरना खेला हुए दिवस यही मना के जाओगे। ठीक है, चलो बताओ, एयर कार्गो कैरियर कब फाउंड किया गया? अच्छा, यू आर आल्सो राइट, चलिए अच्छी बात है। ये कब बनाया गया? तो इसकी शुरुआत होती है 86 में। कब? 1986 में इसकी शुरुआत होती है। अगला है आल्टा फ्लाइट्स फाउंडेड। आल्टा फ्लाइट्स की शुरुआत कब स्टार्ट, मतलब ये कब स्टार्ट किया गया, ये कब स्टार्ट किया गया? अभी एक क्लास आपका जीआई टैक्स वगैरह पर भी आएगा, अभी काफी सारे टॉपिक्स हैं जो आपको रिवाइज करने, एनवायरनमेंट के ऊपर भी आएगा। इसका भी करेक्ट आंसर क्या है? 86 हो जाएगा। बार बार 86 देखोगे तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट आपको याद आना चाहिए, 1986। क्या 1986? अगला, वर्ल्ड की पहली एयरलाइंस जो double beds in business class में शुरू की गई। हम्म, एमिरेट्स, एमिरेट्स यूएई, अच्छा यूएई, यूएई, एमिरेट्स, ओके। चलो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? कतर एयरलाइंस। इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा? Qatar Airlines is the correct answer. Qatar की कैपिटल क्या हो जाएगी? अभी यहाँ पे क्या चल रहा है? फाइनल मैच कब होगा? ट्रॉफी कौन लेके आएंगी? तुम्हारी भाभी माँ। कौन? तुम्हारी भाभी माँ ट्रॉफी को लेकर आएंगी। या पोर्तुगल बाहर हो गया, बताओ यार, बहुत बुरा लग रहा है। खैर नेक्स्ट पे आइए, Indira Gandhi international airport, easy question, Delhi होगा, सिंपल है, अभी मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट है त्रिवेंद्रम इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है?
कल का टॉपिक एक बार इसे टेलीग्राम से देख लीजिएगा, मैंने आपको परसों पूरी लिस्ट शेयर की थी इस पूरे वीक के टॉपिक्स की, तो प्लीज उन टॉपिक्स को देखते चलो ताकि मैं आपका यहाँ पे जो एक रिलेशन है उसके साथ मैं आपको पढ़ाऊंगी और आप यहाँ पे उस चीज को करते चलेगा, ठीक है। तिरुवनंतपुरम, ओके, बिल्कुल सही जवाब, केरला। अगला, इंडिया का हाईएस्ट एयरपोर्ट, इंडिया का हाईएस्ट एयरपोर्ट कहाँ पे है? जैसे कि हम कहते हैं इंडिया का हाईएस्ट लेक कहाँ पर है, तो ये हो जाएगा चोलम लेक, कहाँ पर? सिक्किम के अंदर है। उसी तरीके से कहा जा रहा है कि हाईएस्ट एयरपोर्ट कहाँ पर है? लद्दाख। ये दिल्ली कौन बताया? यो पिटाई हो जाएगी तुम्हारी, दिल्ली बता रहा है। लद्दाख, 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 ओके, इसका करेक्ट आंसर क्या है? लद्दाख। बहुत ही खूबसूरत सी जगह है, बहुत ही प्यारी सी लोकेशन पे आपको इसका एयरपोर्ट मिलेगा। और मेरे साथ क्या हुआ था, हम वहां पे गए, उनका एंट्री भी जो है ना बहुत छोटा सा, मतलब ज्यादा पॉपुलेशन तो वहां पे है नहीं जो मतलब रेगुलर वहां पे एयरपोर्ट्स का इस्तेमाल करे या फ्लाइट्स का इस्तेमाल करे। तो अंदर गए, उसके बाद में सामने एक मैम बैठी हुई थी, तो मैंने उनको पूछा कि मैम ये लगेज या फिर बैगेज का काउंटर किधर है? तो उन्होंने बोला मैम हमारे यहाँ पे अभी एक ही काउंटर है क्योंकि अभी हम लोग नए नए शुरू हुए हैं एयरलाइंस के फील्ड में, तो ये नया नया स्टार्ट हुआ है लद्दाख, जो कि रहेगा हाईएस्ट एयरपोर्ट। अगला, B R Ambedkar international airport, तुम्हारे भोपाल में भी है। हाँ चलिए बच्चा, इसका जो नाम है वो लद्दाख ही है, आई मीन टू से लद्दाख है, लद्दाख ही नहीं है, लद्दाख है। नागपुर, नागपुर में होगा। ओके, महाराष्ट्र, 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 नागपुर के अंदर है, correct. Sardar Vallabh Bhai Patel international airport, आज तो देखो गुजरात पूरे पेपर के अंदर छाया हुआ है और जितने भी अभी आप न्यूज देख रहे होंगे वहां पे भी गुजराती आपको नजर आ रहा होगा। क्यों? क्योंकि आज वहां पे शपथ समारोह है। हम्म, करेक्ट काजल, राइट। भैया सेशन को एक बार इसे लाइक और शेयर भी कर देना। हाँ, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है कंटेंट को ढूंढ के लेकर आना कि यार कौन कौन सी न्यूज आई थी अभी। ओके, ये कहाँ होगा? अहमदाबाद के अंदर आपको मिलेगा। अगर आपसे वडोदरा पूछा जाएगा तो बैंक ऑफ बड़ौदा का हेडक्वार्टर यहाँ पर होगा। इसके अलावा गति शक्ति, गति शक्ति यूनिवर्सिटी जो है ये भी आपको कहाँ पे मिलेगी? ये भी आपको यहीं पर देखने को मिलेगी। Ahmedabad is a heritage city, is a heritage city. चलिए, हम्म, Annadurai international airport, Annadurai international airport, हाँ बिल्कुल। केनरा बैंक का भी हेडक्वार्टर बेंगलुरु में मिलेगा, केनरा बैंक ऑल्सो।
ज्योग्राफी के क्लास की, अरे यार तुम लोग ऐसे मत किया करो, नहीं बेटा हम नहीं शेयर कर पाएंगे प्लेलिस्ट, माफी चाहेंगे। प्लीज आप टेलीग्राम पे जाएं, हर दिन का क्लास आपको वहां से मिल जाएगा। शाम को चार बजे का लिंक आप चेक करो। बेटा आप समझते हो इसकी पूरी प्लेलिस्ट को बनाने में कितना समय जाता है? उतनी देर में तो हम एक क्लास का कंटेंट ढूंढ लेंगे। जब पढ़ाओ तब तुम लोग आते नहीं हो। भैया बता दें आज पॉलिटी शुरू कर रहे हैं। चलिए इसका करेक्ट आंसर क्या है? चेन्नई इसका करेक्ट आंसर बनेगा। चेन्नई से देखो आप हमेशा याद रखना कि तमिलनाडु के अंदर आपको बहुत सारे पोर्ट मिलते हैं। चेन्नई के अंदर आपको गरुड़ भी मिलेगा। गरुड़ क्या है? ड्रोन कंपनी है इंडिया की, और उसने अभी हाल ही में ड्रोनी को लॉन्च किया था। अब गरुड़ जो है इन्होंने कुछ और प्रोजेक्ट्स जो हैं वो भी लॉन्च किए हैं, कहाँ पे? चेन्नई के अंदर। चलिए अगला बताइए, सांघेरनी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। पॉलिटी हम लोग सबसे पहले स्टार्ट करेंगे फंडामेंटल राइट्स, क्योंकि वो चैप्टर ऐसा है जहां से हमेशा ही क्वेश्चन आता है। हाँ, स्किल सेंटर भी बनेगा, करेक्ट। जिन बच्चों का एफसीआई का एग्जाम है उनके एग्जाम डेट आ गई है, अभी आपको टीजी पे शेयर कर देंगे। जयपुर, जयपुर, जयपुर के साथ में जा रहे हो, बिल्कुल सही बात है, जयपुर हो जाएगा। और ये ध्यान देना यहाँ पे क्या लिखा है भाई, उदयपुर, जिसे हम कहते हैं सिटी ऑफ लेक्स, जहाँ पे जी ट्वेंटी के शेरपास की जो मीटिंग है अभी हाल ही में उसका आयोजन किया गया है। चलो बीकानेर, बीकानेर की भुजिया जिसको मिला हुआ है G I tag. Next, what was the former name of Chhatrapati Shivaji International Airport? यानी कि ये जो ग्रेट पर्सनालिटी है छत्रपति शिवाजी महाराज जी के नाम पर आपको एक एयरपोर्ट देखने को मिलता है मुंबई के अंदर, उसका पुराना नाम विक्टोरिया। अच्छा Victoria airport, okay okay. Santa Ana नाम सुना है? सेंटा आना जो है ना ये एक लोकल विंड है। क्या ये एक लोकल विंड है? और ये क्या है? सेंटा क्रूज एयरपोर्ट है। क्या है? सेंटा, हाँ वो बेंगलुरु वाली स्टार्ट होगी, Santa Cruz airport. International airports in India, international airport in India, हाँ बेंगलुरु में आज स्टार्ट हो रही है, करेक्ट। आज तो बड़ी तेजी में आंसर कर रहे हो, क्या बात है, टॉपिक पढ़ के आए हो क्या? Thirty four, thirty four is the right answer, international airports हो जाएंगे। अगला, आगादिर अल मसीरा एयरपोर्ट कहाँ पर है, कहाँ पर लोकेटेड है? ये थोड़ा सा टफ लग सकता है आपको।
अच्छा बिना पढ़े, अरे तब तो तुम लोग हीरो। इसका आंसर होगा मोरक्को। कहाँ पर होगा? कतर नहीं है, मोरक्को के अंदर आपको ये मिलेगा। करेक्ट। यूएसए कैसे हो सकता है यार, इसके नाम से ही नहीं लग रहा था यूएसए। अगला बाटना एयरपोर्ट, बाटना एयरपोर्ट कहाँ पर है? हाँ, मुंबई एयरपोर्ट का पुराना नाम विक्टोरिया था, बिल्कुल सही बात, करेक्ट है। इसका आंसर हो जाएगा अल्जीरिया। क्या है? अल्जीरिया। नेक्स्ट है एन जमीना, डी साइलेंट है, ओके। जमीना इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है, कहाँ पर लोकेटेड है? देखो चाड नाम की जो कंट्री है ये आपको अफ्रीका में मिलेगी और ये सहारा मरुस्थल, सहारा डेजर्ट जो है वहां पर आपको ये लैंड लॉक्ड मिलती है। क्या होगी? लैंड लॉक्ड आपको ये मिलेगी, मतलब उसके चारों तरफ आप देखोगे तो आपको डेजर्ट एरिया ही मिलेगा। हम्म, कह रहा है चाइना नहीं है मैम ऑप्शन में, इसका आंसर क्या कह रहा है? विदेश में है मैम। सबसे बेस्ट आंसर कहाँ पर है? विदेश में है मैम। आगे अपना देख लो मैम, जहां पे आपकी इच्छा हो वहां पे पहुंचा देना है इसको। गजब आंसर किया लड़के ने। चलिए सेंट कार्लोस, सेंट कार्लोस कहाँ पर है? सेंट कार्लोस कहाँ पर है बताओ? इसका आंसर बनेगा अर्जेंटीना। कहाँ? अर्जेंटीना के अंदर। और अर्जेंटीना जो है वो आपको साउथ अमेरिका में दूसरा सबसे बड़ा देश देखने को मिलता है, जिसकी कैपिटल क्या हो जाएगी? ब्यूनस आयर्स इसकी कैपिटल हो जाएगी। एंड मेसी यहीं से बिलोंग करेंगे। Santa Maria airport, Santa Maria airport ये कहाँ होगा? ब्राजील के अंदर। अगला बेनिटो सेला एयरपोर्ट, सेला पढ़ेंगे इसको, कुछ और इसको मत पढ़ लीजिएगा। Benito Sela airport, Brazil, Brazil, Colombia कहाँ है? कोलंबिया के अंदर है। Next Bogota international airport, Bogota international airport कहाँ पर है? ये कहाँ हो जाएगा? ये आपको मिलेगा तजाकिस्तान के अंदर। नेक्स्ट और आखिरी है आपका Fergana international airport, Fergana international airport. Class खत्म होने के बाद में मुझे बताइएगा कि how was a session, मतलब इसी तरीके से जो टॉपिक्स हैं उनका रिवीजन आप चाहते हो या फिर आप चाहते हो कि भाई इसमें कुछ और चेंजेस किए जाएं, तो वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर मेंशन कर सकते हो। इसका आंसर हो जाएगा उज्बेकिस्तान। कहाँ होगा? उज्बेकिस्तान। ठीक बात। चलिए, तो ये था अपना आज का सेशन, आज का टॉपिक। कल का टॉपिक एक बार इसे चेक करिएगा, टेलीग्राम पे शेयर किया हुआ है। एंड अब मिलेंगे तीन बजे यही यूट्यूब पे सभी बच्चों के लिए वो क्लास रहेगा क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर है, सवाल कहीं से कुछ भी आ सकता है। एंड फाउंडेशन बैच आपका स्टार्ट हो रहा है अगर आप 2023-24 के लिए पढ़ना शुरू कर रहे हैं फॉर एनी एग्जामिनेशन जिसमें जीएस, मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग आता है, तो सिर्फ तीन से चार दिनों का समय बचा है जब आप 20% डिस्काउंट के साथ में ज्वाइन कर सकते हो। 6000 कुछ इसकी फीस है, 20% होने के बाद में अप्रॉक्स जाके 5 समथिंग जाके बनेगा, ठीक है। फाउंडेशन बैच 15 से। ये है भैया टेलीग्राम, देख लो, हर क्लास का लिंक आपको यहीं पर मिलेगा। एक जानबूझ के गलत किया था, चलो ये है टेलीग्राम, अभी पीडीएफ आपको यहाँ पर दे रहे हैं। प्लस Subscription के लिए जो कोड आपको यूज करना है that will be KRATI10, उसके साथ में आप ज्वाइन करोगे आपको 20% डिस्काउंट मिलेगा और आपको यहाँ पे हर एक क्लास जो है वो देखने को मिलेगा, ठीक है ना, हर एक क्लास आपको देखने को मिलेगा। दूसरी चीज भी आपको ये बता दें यहाँ पर कि अभी आपका, अ, अनअकैडमी पे आज से स्पेशल क्लास में पॉलिटी है, उसके नेक्स्ट वीक में हिस्ट्री है, यानी कि पूरे दिसंबर एंड तक ये खत्म हो जाएगा। फिर अभी जो आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो ना gk वाले, फिर इसमें कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं जहाँ थ्योरी चाहिए होती है, फिर वहां पे वो आपको हम थ्योरी पढ़ा देंगे, जिससे क्या होगा जनवरी एंड तक आप पूरा का पूरा समअप कर जाओगे, ठीक है। चलिए, आइकॉनिक Subscription भी आपके लिए अवेलेबल है, सारे फीचर्स आपके सामने, report and win is also available. चलो मिलते हैं आप लोगों से, टिल then खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, keep learning, keep revising, bye bye and take care.